हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक और वैकेंसी के बारे में हम बात कर रहे हैं और ये साउथर्न रेलवे की वैकेंसी है और बहुत ही अच्छी जॉब है। ये Nursing Superintendent की वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों Nursing Superintendent की वैकेंसी निकल गई है साउथर्न रेलवे से, जो हेडक्वार्टर ऑफिस है चेन्नई के अंदर, यहाँ से वैकेंसी निकल गई। आप यहाँ पे देख सकते हो जो हेडक्वार्टर ऑफिस है पर्सनल ब्रांच जो चेन्नई के अंदर, वहाँ से वैकेंसी निकाली गई है। इसका जो नोटिफिकेशन डेट है रिलीज होने की वो 21 अप्रैल है और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो भी आपको बताई जाएगी। कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है वो भी आपको बताया जाएगा। और दोस्तों आप घर बैठे अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सिर्फ एक छोटी सी प्रॉब्लम आपको हो सकती है अगर आप फ़ोन से फॉर्म फिलअप करते हैं तो, वो क्या है क्या नहीं वो आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। और अगर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप है तो आप बिल्कुल घर बैठे अपना आवेदन कर सकते हैं, बिना फीस के आप आवेदन कर सकते हैं। कंप्लीट डिटेल मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ, आप मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को जरूर दबा देना ता, ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट अपडेट जल्दी से जल्दी मिलती रहे। चलिए जानते हैं इस वैकेंसी के बारे में। और ये जो वैकेंसी है अभी चल रहा है कोविड नाइन्टीन का कहर। देखिए जो इंगेजमेंट है of paramedical staff on contract basis, ये जो पैरामेडिकल स्टाफ की जो वैकेंसी निकल गई है वो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड कब तक का रहेगा ये आप यहाँ पे देख सकते हो, तीस नौ दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे देखिए contract basis for the period up to thirty nine two thousand twenty one. देखिए तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा। आप पाँच महीने तक यहाँ पे जॉब कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं कितनी क्या पोस्ट है, कितनी सैलरी है। यहाँ पे देख सकते हो आप अलग अलग वेरियस यानी कि अलग अलग पोस्ट यहाँ पे निकाली गई है। देख सकते हो आप सबसे पहले है Nursing Superintendent. Nursing Superintendent की पोस्ट की बात करें तो टोटल वैकेंसी है इसमें एटी थ्री, एटी थ्री टोटल इसके अंदर वेकेंट पोजीशन है। और यहाँ पे सी वन मेडिकल स्टैंडर्ड के अंदर इसको डाला गया है। बात करें सैलरी की तो यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये यानी कि जो सेवन्थ पे लेवल है वो आपको मिलने वाला है। साथ ही प्लस में D A and other allowance admissible ये भी आपको मिलेगा। अदर जो अलावेंस होता है और जो डी ए होता है वो भी आपको मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे अच्छी खासी सैलरी भी आपको मिलने वाली है। जो भी स्टूडेंट्स, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो इसके लिए आवेदन ज़रूर करें। और आवेदन आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही आप अपने छोटे बड़े भाई बहनों को भी बताएं जिन्होंने फिजियोथेरापिस्ट में डिप्लोमा या डिग्री कर रखी है, जिन्होंने ईसीजी टेक्नीशियन में डिप्लोमा या डिग्री कर रखी है। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अलग अलग जो भी यहाँ पे पोस्ट दी गई है सबकी अलग अलग क्वालिफिकेशन है।
वो आप देख लेना। अगर आपके छोटे बड़े भाई बहन जिन्होंने कर रखी है तो आप उन्हें भी बता सकते हैं, वो भी इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं घर बैठे। ओके, यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे और देख सकते हो ये जो वैकेंसीज निकल गई है इनमें कितनी क्या पोस्ट है, कितनी क्या सैलरी इनको मिलने वाली है, ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर रखा है। साथ ही आपको मैं यही बता देता हूँ, ये जो पीडीएफ है वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप Nursing Challengers के अंदर। दोस्तों टेलीग्राम पे आपको जाना है और Nursing Challengers वहाँ पे आपको सर्च करना है और ग्रुप और जो चैनल है उसको दोनों को ही आपको ज्वाइन कर लेना है। दोस्तों साथ ही बता दूं ये पीडीएफ आपको लेना ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर आपको एक लिंक मिलने वाली है, उस लिंक को आपको ओपन करना है और आपको फॉर्म फिलअप करना है। फॉर्म फिलअप कैसे करना है वो मैं आपको बता दूंगा, तो आपको ये पीडीएफ ज़रूर लेनी है, हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर आपको मिल जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं age criteria required educational qualification and experience की। तो सबसे पहले Nursing Superintendent, देखिए कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। जिन्होंने जीएनएम का कोर्स कर रखा है, जो तीन साल का डिप्लोमा होता है, जिन्होंने कर रखा है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जिन्होंने बीएससी नर्सिंग कर रखी है वो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यानी कि जीएनएम और जो BSc nursing pass out candidate है, जिनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। जिनके पास एक्सपीरियंस है वो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। देखिए एक्सपीरियंस या फिर ट्रेंड इन आईसीयू या फिर dialysis unit and ventilators is preferable. देखिए यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपको लगाना होगा। अगर आपके पास में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है और आपके पास में एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी कि आपको फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी। वैसे तो सभी ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, फ्रेशर भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, जिनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है वहीं इसके लिए आवेदन करें। लेकिन जिनके पास एक्सपीरियंस है उनको फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी। यहाँ पे साफ साफ लिखा है जिनके पास एक्सपीरियंस है, यानी कि यहाँ पे नहीं लिखा है लेकिन हमें पता है कि जिनके पास एक्सपीरियंस होगा उन्हीं को सबसे पहले वो लेंगे। लेकिन जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है वो भी आवेदन ज़रूर करें, क्या पता वो कैंडिडेट ना मिले तो आपको ले लिया जाएगा। ओके, यहाँ पे बात करें एज लिमिट की तो 20 से 40 साल यहाँ पे रखी गई है और जो आपकी एज काउंट होगी वो 1 अप्रैल 2021 से पहले आपकी मानी जाएगी। तो मिनिमम 20 ईयर और मैक्सिमम 40 ईयर यहाँ पे रखी गई है। यहाँ पे अलग अलग जो कैटेगरीज है, यानी कि अलग अलग जो वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है उनकी अलग अलग क्वालिफिकेशन आप देख सकते हो, क्या एज लिमिट रखी गई है वो भी आप देख लेना, ये पीडीएफ के अंदर आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट देखिए नोट, यहाँ पे जो रिलैक्सेशन है एज रिलैक्सेशन वो S C S T candidates को फाइव ईयर का मिलेगा, ओबीसी के कैंडिडेट्स को थ्री ईयर का, और जो टेन ईयर का जो एज रिलैक्सेशन मिलेगा वो हैंडीकैप्ड जो भी कैंडिडेट है पीडब्ल्यूडी के अंदर उन्हीं को मिल पाएगा। लेकिन ये लेब असिस्टेंट ग्रेड सेकंड वालों जो भी वैकेंसी निकल गई इसकी, इसके अंदर ही आपको मिल पाएगा। बाकी बात करते हैं आगे मेडिकल एग्जामिनेशन। मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका होगा, आप कोविड नाइन्टीन से सफ़र तो नहीं कर रहे हैं, ये आपकी जांच वगैरह होने के बाद ही आपको लिया जाएगा।
नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस, कैसे होगा आपका सिलेक्शन? वो होगा आपका सिलेक्शन टेली कॉन्फ्रेंस इंटरव्यू। सिर्फ आपको मोबाइल पे कॉल आएगा या फिर आपको व्हाट्सएप के थ्रू वीडियो कॉल आएगा, उसके थ्रू आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू में जब आप पास हो जाते हैं तो आपको वहाँ पे बुला लिया जाएगा। दोस्तों आप फॉर्म ज़रूर फिल कर देना, आपके कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, आपको सिर्फ फॉर्म फिलअप करना है। ओके, फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो तो मैं आपको अभी बता ही दूंगा। और टर्म कंडीशंस में आप देख सकते हो तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक का आपका कॉन्ट्रैक्ट ये पीरियड रहेगा, इस दिन तक आप यहाँ पे जॉब कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ और टर्म कंडीशंस है वो आप इस पीडीएफ के अंदर देख लेना कंप्लीट। और बात करते हैं यहाँ पे मेडिकली आप फिट होने चाहिए, साथ ही आपको ड्रेस कोड भी यहाँ पे दिया जाएगा, उस ड्रेस कोड को फॉलो करना होगा। ऐसे नहीं आप जो आप अपनी जो घर पे आप जो ड्रेसेस पहनते हो, जो आप कोचिंग जाते हो उस टाइम जो ड्रेसेस पहनते हो वो ड्रेसेज आपको नहीं पहनने, लेकिन आपको वहाँ पे जो ड्रेस कोड बताया जाता है वो ड्रेस कोड आपको पहनना होगा। ओके, यहाँ पे साथ ही देखिए ओवन कॉस्ट, जो ड्रेस कोड आपको बताई जाएगी वो आपको खरीदनी पड़ेगी अपने खुद के पैसे से। यहाँ पे ये भी साफ साफ लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे जाने के बाद वो ड्रेस देंगे, लेकिन वो जो ड्रेस कोड आपको बताते हैं वो ड्रेस कोड आपको खरीदनी होगी। बात करते हैं, ये तो आपको पता चल गया कि तीस नौ दो हज़ार इक्कीस तक का आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है, उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली वहाँ से निकाल दिया जाएगा और निकालने से पहले पंद्रह दिन पहले आपको नोटिस जारी करके बता दिया जाएगा। नेक्स्ट देखिए S C S T E W S जो भी कैंडिडेट्स है वो अपनी सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ ज़रूर सबमिट करें। कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यहाँ पे जो सर्टिफिकेट होते हैं कास्ट सर्टिफिकेट वो भी आपको अपलोड करना है, साथ ही एनओसी भी आपको लगानी होगी। जो भी जॉब कर रहे हैं प्राइवेट हो चाहे फिर वो सेमी गवर्नमेंट हो या फिर गवर्नमेंट में जो भी जॉब कर रहे हैं वो ध्यान दें आपको एनओसी ज़रूर लगानी है। ओके, अगर आप जॉब यहाँ पे करना चाहते हैं तो आपको एनओसी लगानी होगी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स, देखिए एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हैं वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल भी लेके जाने होंगे। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वहाँ पे तब आपको ओरिजिनल भी लेके जाने और आपको कॉपीज़ जो सेल्फ अटेस्टेड आपने किए वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स का आपको फोटो कॉपीज़ भी साथ में लेके जानी है। नेक्स्ट देखिए जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ये आप पढ़ लेना। नेक्स्ट है नो प्राइवेट प्रैक्टिस, ये भी साफ साफ लिखा है जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड ये वैकेंसी निकाली गई है इसमें अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप प्राइवेट जॉब नहीं कर सकते हैं जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है तब तक। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अलग अलग लिंक्स दी हुई है, इन्हीं लिंक्स से आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। यहाँ पे आप जिस वैकेंसी के लिए, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो देख सकते हो। यहाँ पे नर्सेज की यहाँ पे अलग लिंक है और जो लैब असिस्टेंट है उनकी अलग है, हॉस्पिटल असिस्टेंट या हाउस कीपिंग असिस्टेंट की अलग है, यानी जो अलग अलग वैकेंसीज निकाली गई है उनकी अलग अलग यहाँ पे लिंक दी हुई है। इस लिंक को आपको ओपन करना होगा और आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन इससे पहले आप जान लीजिए कि कब तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए लास्ट डेट जो आपकी है वो तीस अप्रैल है, तो आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए। Date and time of teleconference interview will be communicated to your mobile number. तो आपको जो डेट ऑफ जो इंटरव्यू की डेट होगी और जो टाइम होगा वो आपको आपके मोबाइल नंबर पे मिल जाएगा। तो आपको मोबाइल नंबर वही डालना है जो आपके पास में है। ओके, आप घर वालों के मोबाइल नंबर ना डालें, उनके पास मैसेज आ जाएगा और आपको पता नहीं चलेगा, तो आपका जो इंटरव्यू होना था वो डेट आपकी निकल जाएगी और यहाँ पे आप जॉब नहीं कर पाओगे। इसलिए आपको वही नंबर डालने जो आपके पास में है। ओके, चलिए आपको क्या करना है, ये पीडीएफ ले लेनी है टेलीग्राम ग्रुप से और इस लिंक को ओपन कर लेना। जो Nursing Superintendent के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं वो इस लिंक को ओपन कर लेना, ये इजीली आपकी जो लिंक है वो ओपन हो जाएगी। Then आपके पास में कैसा इंटरफेस आएगा, चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ये पूरा पूरा जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको कंप्लीट फिलअप करना होगा। देखिए तीस अप्रैल उनको छोड़ दीजिए आप। यहाँ पे देखिए आपको क्या क्या फिलअप करना है, ये सारे के सारे आपको फिलअप करने हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है, वो भी ब्लॉक लेटर के अंदर। ओके, देन आपको फादर्स नेम या स्पाउस नेम वो भी ब्लॉक लेटर के अंदर आपको यहाँ पे डाल देना है। देन आपको मेल है या फीमेल है ये सेक्स आपको बता देना है, यहाँ पे एक चूज कर लेना, जो मेल है वो मेल पे और जो फीमेल है वो फीमेल पे। देन आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है यहाँ पे। देन आपको क्या करना है, एज, कितनी साल के आप हो चुके हैं वो एज आप, आप यहाँ पे चूज कर लेना। देन आपको कम्युनिटी यानी जो आप किस कास्ट से आप बिलोंग करते हैं वो कास्ट आप यहाँ पे चूज कर लीजिए। ई डब्ल्यू एस से है, जनरल से है, O B C, S C, S T, आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं वो कास्ट आप यहाँ से चूज कर लीजिए। या आप घर बैठे भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन जो आपको एक दिक्कत होगी वो मैं, मैं आपको बता दूंगा। ओके, यहाँ पे नेशनलिटी जो इंडियन है वो इंडियन पे क्लिक करे, जो नेपाली है वो नेपाली पे क्लिक करे, और जो अदर स्टेट के, जो अदर कंट्री के हैं वो यहाँ पे अदर्स पे क्लिक करे। नेपालियों को भी मौका दिया गया है यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने का, तो इंडियन, इंडियन वाले पे क्लिक करे, नेपाली है तो वो नेपाली वाले, नेपाली पे क्लिक करे, और जो अदर्स में है तो वो इस पे यहाँ पे क्लिक करे। नेक्स्ट है मोबाइल नंबर, जो आपके मोबाइल नंबर है मैंने आपको बता दिया है, आपके पास में जो मोबाइल नंबर है वही नंबर डाले जिनसे व्हाट्सअप आप चलाते हैं, वहीं आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डालें। आपके पास कॉल आएगा या फिर आपके पास व्हाट्सअप के थ्रू वीडियो कॉल आपसे करके आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। नेक्स्ट है ईमेल आईडी। ईमेल आईडी भी आपको सही सही फिलअप करनी है जो आपके मोबाइल में लगी हुई है, उसके ऊपर आपको मैसेज के थ्रू आपको अलर्ट किया जाएगा और कोई भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको व्हाट्सअप के थ्रू या फिर मैसेज के थ्रू आपको मिल जाएगी, तो आपको ईमेल भी डालनी है। देन आपको यहाँ पे बारह नंबर का जो, जो डिजिट आधार नंबर होता है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देन आपको पोस्टल एड्रेस, आप किस जगह से बिलोंग करते हैं वो सारी की सारी आप अपना एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर देना। देन आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे चूज करना है। देन आपको स्टेट यहाँ से चूज करना है, कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और कौन से राज्य से आप बिलोंग करते हैं वो आप यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। देन आपको पिन कोड, पिन कोड आपको यहाँ पे फिलअप करना है। देन आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, आपके पास में कौन सा रेलवे स्टेशन है उसका नाम आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। ओके, देन आपको क्या करना होगा, जो एजुकेशनल एंड प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, यही एक छोटी सी दिक्कत है, जो फ़ोन से फिलअप करना चाहते हैं वो सारा का सारा भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। आपको जो भी एजुकेशनल और जो प्रोफेशनल आपकी क्वालिफिकेशन है, टेंथ की मार्कशीट हो, चाहे ट्वेल्थ की मार्कशीट हो, चाहे आपकी कॉलेज की सारी मार्कशीट हो, आर एन नंबर हो, वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखिए। पहले तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स जब आप फिलअप करते हैं यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, इसके जस्ट नीचे वाले में आपको दिक्कत हो सकती है जो पीडीएफ आप अपलोड करेंगे। यहाँ पे तो आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया है, यानी कि इस तरह, यानी आपकी जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखा है, मई 2013 में जिसने बीएससी नर्सिंग पास आउट की है वो यहाँ पे लिखे मई 2013 बीएससी नर्सिंग, और यहाँ पे अपने कॉलेज का नाम डाल दीजिए। और देन आप फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर पास हुए हैं या सेकंड अटेम्प्ट के आप, मतलब आप सेकंड अटेम्प्ट में पास हुए हैं और कितने परसेंटेज आपके बने हैं वो आपको यहाँ पे फिलअप कर देने हैं। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आप फिर से समझ लीजिएगा। जैसे जिन्होंने 2020 के अंदर पास की है अपनी नर्सिंग की डिग्री, जिन्होंने नर्सिंग 2020 में पास किए वो क्या लिखेंगे यहाँ पे, जिन्होंने जून के अंदर किए, जैसे जून यहाँ पे फिलअप कर देना जून 2020। देन यहाँ पे जिन्होंने बीएससी नर्सिंग किए वो बीएससी नर्सिंग, जीएनएम किए जिन्होंने जीएनएम, और यहाँ पे अपनी कॉलेज का नाम डाल देना। देन आप यहाँ पे फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने पास किया, सेकंड अटेम्प्ट के अंदर आपने पास किए, वो आप यहाँ पे फिल कर देना। और आपके कितने परसेंटेज बन रहे हैं, सेवेंटी बन रहे हैं या सेवेंटी फाइव परसेंट बन रहे हैं, वो आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। ये आपको कंप्लीट भरना ही भरना है, अगर आप यहाँ पे नहीं भरते हैं तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो पाएगा। यहाँ पे जो दिक्कत होगी वो आगे देखिए आपको अभी बताई जाएगी। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है, जो आर एन आर एम नंबर आपके वो यहाँ पे फिलअप कर देना। आर एन आर एम जो वैलिड है, यानी जो आर एन आर एम आपके नंबर है वो कब तक वैलिड है वो आप यहाँ पे फिलअप कर देना। अगर आपके R N R M number expire हो चुके हैं, यानी कि जो वैलिडिटी है वो अगर कंप्लीट हो चुकी है तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई ना करें। ओके, नेक्स्ट देखिए, और अगर आपके पास में न्यू आ चुके हैं, मतलब आपने रिन्यू करवा लिया है आर एन आर एम नंबर को, तो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, upload proof of D O B educational professional qualification, जो आपको दिक्कत आएगी वो दिक्कत यहाँ पे आएगी। आप कंप्लीट फॉर्म फ़ोन से भर देंगे, लेकिन यहाँ पे आपको दिक्कत ज़रूर देखने को मिलेगी। आप जब मार्कशीट, जो भी आपकी मार्कशीट है टेंथ ट्वेल्थ और जो भी प्रोफेशनल जो आपने बीएससी नर्सिंग किया तो बीएससी नर्सिंग की जो भी आपके पास मार्कशीट है, आर एन नंबर के सर्टिफिकेट है, वो सारे के सारे आपको कास्ट सर्टिफिकेट है, वो सारे के सारे आपको सर्टिफिकेट और जो भी आपकी ऑल जो भी मार्कशीट है वो सारी की सारी आपको एक पीडीएफ के अंदर बना लेनी है। पीडीएफ की साइज एक एमबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे दिक्कत आती है, आप फ़ोन से पीडीएफ तो बना लोगे लेकिन वो उसकी साइज़ है ना वो ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए आपको कंप्यूटर या फिर जो लैपटॉप है उससे आपको फॉर्म फिलअप करना होगा और उसी से आपको पीडीएफ बनानी होगी।
देन आपको ऐड फाइल से क्या कर देना है, उस पीडीएफ को सेंड कर देना है। देन आपको नेक्स्ट क्या करना है, details of previous experience if any, अगर आपके पास में पिछले सालों का आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे यस कर दीजिए और आप उस हॉस्पिटल का नाम भी लिख दीजिएगा जिस हॉस्पिटल में आपने वर्क किया है, एक साल का जो एक्सपीरियंस लिया है उस हॉस्पिटल का आप यहाँ पे नाम भी फिलअप कर देना और लोकेशन भी उसकी डाल देना। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे अपलोड करना है प्रूफ ऑफ एक्सपीरियंस। ऐसा नहीं है कि आपने यहाँ पे तो लिख दिया कि हाँ मेरे पास एक्सपीरियंस है, लेकिन आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है ही नहीं, तो आपको वहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आपको प्रूफ भी दिखाना होगा, आपको वो पीडीएफ बना के भेजनी होगी। एक एमबी से कम साइज़ की ये पीडीएफ भी आपके पास में अवेलेबल होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म से जो आपका फॉर्म है वो फिल हो पाएगा, यहाँ से आपकी पीडीएफ सेंड हो पाएगी। देन आपको ऐड फाइल यहाँ पे कर देना है। तो ये जो एक्सपीरियंस है उसका प्रूफ भी मांगेंगे तो आपको ये भी लगाना होगा। देन आपको क्या करना है, जो आपके पासपोर्ट साइज फ़ोटो है वो आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। सिग्नेचर की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको passport size photo JPG format में आप अपलोड कर सकते हैं, वो भी एक एमबी से कम साइज़ की फ़ोटो होनी चाहिए। ओके, तो ये सारी की सारी आप जैसे डिटेल कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आपको क्या कर देना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। आपका फॉर्म ईजिली फिलअप हो चुका है। ओके, यहाँ पे आप सबमिट कर देंगे तो आपका, आपका जो फॉर्म है वो इजीली सबमिट हो चुका है। आपके पास कभी भी कॉल आ सकता है, आपके पास कभी भी मैसेज आ सकता है और इंटरव्यू में अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको यहाँ पे जॉब करने का मौका भी मिल जाएगा। और चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ साथ में डेली अलाउंस एंड अदर जो भी अलाउंस होता है वो आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आप अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर देना ताकि वो भी इस फॉर्म को फिल कर सके। और आप अपने छोटे बड़े भाई बहनों को भी बता देना, यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज है तो उनके बारे में उनको भी बता देना ताकि वो भी फॉर्म फिलअप कर सके। फिर मिलेंगे दोस्तों स्टडी वीडियोज़ के साथ, न्यू वीडियो के साथ next day. Thank you very much.